Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही बढ़िया ब्रेड और सूजी से बना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही ज़्यादा जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसमें हमने काफ़ी वेजिटेबल का यूज़ किया है और आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल इसमें यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत ही ज़्यादा गर्मा गर्म तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। तो इस विंटर में आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इस तरीके का गर्मा गर्म नाश्ता बना सकते हैं। बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो शुरू करते हैं recipe को बनाना। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए मैंने चार स्लाइस ब्रेड की ली हुई है। यहाँ पर मैं वाइट ब्रेड का यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह ब्राउन ब्रेड का यूज़ भी कर सकते हैं। तो एक मैंने यहाँ पर छोटा सा टमाटर लिया हुआ है जिसको बारीक चॉप करके रखा हुआ है और थ्री टेबल स्पून यहाँ पर मैंने इसमें ऐड करने के लिए सूजी ली हुई है और थ्री टेबल स्पून ही यहाँ पर मैंने फ्रेश मलाई ली हुई है। इसकी जगह अगर आप मलाई खाना पसंद नहीं करते तो आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं। आप इसकी जगह ज़्यादा बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च ली हुई है बारीक कटी हुई, कुछ मैंने धनिया लिया हुआ है यहाँ पर, तो थोड़ा सा बटर लिया हुआ है, थोड़ा सा मैंने रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है इसको तैयार करने के लिए। तो थोड़ी सी यहाँ पर मैंने तैयारी करके रखी हुई। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पैन लूँगी और पैन में यहाँ पर थोड़ा सा मैंने वन टीस्पून मैंने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। जो भी cooking ऑयल आप यूज़ करते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बारीक चॉप मैंने जिस तरीके से यहाँ पर शिमला मिर्च ली हुई है, देख सकते हैं आप, मैंने बहुत ही बारीक बारीक चॉप किया हुआ है इसको। और एक मैंने यहाँ पर हरी मिर्च ली हुई है, थोड़ा सा मैंने इसमें अदरक ऐड किया हुआ और एक बड़े साइज़ का मैंने ऑनियन लिया हुआ है, तो उसको भी बारीक चॉप करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर थोड़ी सी जो वेजिटेबल है आप अपनी पसंद से और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको क्रंची कर लेंगे, थोड़ा सा ये क्रंची हो जाए, इनको सोटे सा कर लेंगे। तो बस फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है, लगातार चलाते हुए इनको हल्का सा कुक करना है। तो ये इस तरीके के कुक करा हुआ क्रंची सा जो इसमें वेजिटेबल है बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। इसमें गाजर मटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो इसको हल्का सा कवर कर देंगे और दो तीन मिनट के लिए इस तरीके से कुक कर लेंगे। तो बहुत बढ़िया से हो चुकी है। इसी तरीके का हमें चाहिए इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो इसी तरीके का हमें यहाँ पर जो वेजिटेबल है वो चाहिए। तो वेजिटेबल कुक हो चुका है, तो यहाँ पर इसको हम अलग बाउल में निकाल लेंगे। तो इसको हम ठंडा होने देंगे और इसको अलग साइड रख देंगे। तो सभी वेजिटेबल को मैंने यहाँ पर एक अलग बाउल में निकाल लिया है। हल्का सा ठंडा हो चुका है। तो यहाँ पर ठंडा होने के बाद इसमें मैं हाफ कप सूजी ऐड कर दूँगी और ये बारीक वाली सूजी है। एक टमाटर जिसको मैंने बारीक चॉप करके रखा हुआ है इसको भी इसमें ऐड कर देंगे और धनिया भी ऐड कर देंगे। ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया है, इसको भी ऐड कर देंगे। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे half tea spoon. Half tea spoon ही इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर फ्रेश मलाई ली हुई है तो इसको भी इसी में मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी इसमें मलाई मिक्स कर लेंगे। तो जिस व्यूवर्स को यहाँ पर मलाई का फ्लेवर पसंद नहीं है तो वो इसकी जगह यहाँ पर इसमें थोड़ी सी दही भी ऐड कर सकते हैं, फ्रेश दही का यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो आप चाहे तो इसमें फ्रेश क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को मैंने आप देख सकते हैं मिक्स कर लिया है। तो थोड़ी सी इसमें मलाई ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें मलाई ऐड कर दिया है। टू टेबल स्पून इसमें टोटल मैंने मलाई ऐड की है। तो इसको भी हम सभी वेजिटेबल में मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं इसी तरीके का हमें बैटर जब जो तैयार करना है वो इसी तरीके का चाहिए, जिससे कि जो हमारे ब्रेड के स्लाइसेस है इस पर ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पर एक ब्रेड का स्लाइस उठाएँगे और इस पर थोड़ा सा बटर स्प्रेड करेंगे। बटर से ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगेगा। तो बटर को स्प्रेड कर देंगे इस पर। तो एक साइड मैंने यहाँ पर तवे को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है, तो फ्लेम को मैंने लो रखा हुआ है इस टाइम। तो देख सकते हैं ब्रेड पे बटर लगाने के बाद यहाँ पर मैं जिस वेजिटेबल को मैंने मलाई मिक्स करके रखा हुआ था इस तरीके का, तो इसको मैं स्पून की हेल्प से दो से तीन स्पून यहाँ पर इसमें ऐड करूँगी और इसको हल्का सा प्रेस करते हुए स्पून से फिक्स कर लेंगे, जिससे कि हम इसको जब कुक करेंगे तो ये इस, इसे स्टफिंग ना निकले। तो यहाँ पर सभी स्लाइसिस को इसी तरीके से स्प्रेड कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर फर्स्ट में बटर का यूज़ किया है, सेकंड में बटर का यूज़ नहीं किया है, क्यों आप इसको बटर के बिना भी बना सकते हैं। को मैंने आपको बिना बटर के भी बनाकर दिखा दिया है, तो बाकी में मैं बटर अप्लाई करूँगी और फिर इसके बाद यहाँ पर इस तरीके से सभी वेजिटेबल को इसके ऊपर ऐड करते हुए अप्लाई कर देंगे और फिक्स कर लेंगे। बस थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बटर अप्लाई करते जाएंगे और सभी वेजिटेबल इसमें ऐड करते जाएंगे। इसको भी स्प्रेड कर देंगे और फिक्स कर लेंगे इसके ऊपर, तो फैला देंगे इसको। और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है गाइस ये नाश्ता, बहुत ही ज़्यादा गर्मा गर्म, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा सा हो जाता है, क्योंकि इसमें हमने जो सूजी मिक्स की है और कच्ची कच्ची वेजिटेबल मिक्स की है क्रंची सी, तो वो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है इस तरीके से बनाने के बाद। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, विंटर में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है गर्मा गर्म इस तरीके के नाश्ते। तो मैंने सभी पर ब्रेड पर इनको बटर को अप्लाई करने के बाद यहाँ पर सभी वेजिटेबल को भी स्प्रेड कर दिया है। आपको मेरी ये recipe कैसी लगती है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।
तो यहाँ पर मैंने फोर की फोर स्लाइसिस पर इस तरीके से सभी वेजिटेबल अप्लाई कर दी है, इनको स्प्रेड कर दिया है। तवा भी हमारा गर्म हो चुका है, इसके लिए हमें मीडियम गर्म तवा चाहिए। तो इस पर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाएंगे, आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो ब्रेड की स्लाइस को एक को हाथ पे लेंगे और इस तरीके से जिस तरीके से हमने यहाँ पर जिस साइड से बटर और वेजिटेबल सभी अप्लाई किया है तो उस साइड से हमें तवे की ऊपर इसको रखना है और सेकने देना है। तो फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे बढ़िया से इसको सेकने देंगे क्योंकि तवा हमारा गर्म हो चुका है। तो जितने तवे पर एक बार में आएंगे स्लाइसेस उतने ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो ऐड किए हैं। तो पहले इनको सेकने देंगे, हल्का सा ऑयल इन पे स्प्रेड करेंगे साइड में, तो इनको चेक कर लेंगे। बहुत बढ़िया से इनको क्रंची होने देंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम ही रखा हुआ है और इनको चेक कर लेंगे एक बार। तो फिर देखते हैं इनको एक साइड से देख सकते हैं आप, बहुत ही बढ़िया क्रंची हो चुके हैं, बहुत बढ़िया से कलर आया है। तो इसी तरीके का हमें चाहिए। तो इस साइड से भी इनको हम ब्रेड को नीचे की साइड से भी कुरकुरा होने देंगे। और आप देख सकते हैं इसको बनाना बहुत ही ईजी है और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है इस तरीके का नाश्ता। तो ब्रेड को अच्छे से क्रंची होने देंगे उस साइड से भी। और एक साइड से बनकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इनको अलग प्लेट में रख लेंगे। तो सेकंड बैच को भी सेम तरीके से हल्का सा ऑयल स्प्रेड करते हुए तवे पर इनको भी हम सेक लेंगे और फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे इनको कुरकुरा सा होने देंगे नाश्ते को। तो दोनों ब्रेड स्लाइसेस को इस पर रख लेंगे। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना सकते हैं इनको। मैंने यहाँ पर फोर स्लाइसेस का यूज़ किया है। साइड से ये हो चुकी है, इनकी साइड को हम चेंज कर देंगे और दोनों ही साइड से हम इनको हल्का क्रंची होने देंगे। और देख सकते हैं जितनी भी वेजिटेबल वगैरह हमने इस पर ऐड की थी बहुत ही अच्छे से फिक्स हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया सा कलर आया है, बहुत बढ़िया क्रंची बनकर तैयार हुई है। तो दोनों ही साइड से ये हो चुकी है, इनको गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे। देख सकते हैं गर्मा गर्म ही ब्रेड का बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो आप इसे विंटर में ज़रूर ट्राई करें। आई होप आप सभी को ये पसंद आएगा। तो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।